नमस्कार, मैं रवि शुक्ला, KRC TIMES के हिंदी प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। एक जनवरी 2024 तक पूरा हो जाएगा राम मंदिर का निर्माण, बोले अमित शाह। पश्चिम बंगाल के पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी को 19 जनवरी तक जेल में रहने का आदेश। कश्मीर में शांति लौट आई है, गृह मंत्रालय का दावा। विस्तृत समाचार। राम मंदिर का निर्माण 1 जनवरी 2024 तक पूरा हो जाएगा। गृह मंत्री अमित शाह ने अगरतला में एक जनसभा में यह टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस राम मंदिर के साथ छेड़छाड़ कर रही है। उन्होंने टिप्पणी की कि भाजपा के सत्ता में आने से राम मंदिर का निर्माण संभव हुआ है। इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव में त्रिपुरा विधानसभा खाली रह जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुरुवार को उत्तरी त्रिपुरा के धर्मनगर में भाजपा की रथ यात्रा का उद्घाटन करते हुए यह बात कही। उन्होंने कहा कि 2023 के विधानसभा चुनाव में त्रिपुरा विधानसभा पूरी तरह से वाम मुक्त होगी। साथ ही उनके मुख से आगामी विधानसभा चुनाव में भाजपा का नारा सुनाई दिया, उन्नत त्रिपुरा, श्रेष्ठ त्रिपुरा, समृद्ध त्रिपुरा। त्रिपुरा के पूर्व बीजेपी मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद बिप्लब देव के गोमती जिला आवास पर सीपीएम कार्यकर्ताओं समर्थकों के कथित हमले को लेकर मंगलवार दोपहर से ही राज्य में तनाव बना हुआ है। ऐसे में शाह की यह टिप्पणी अहम मानी जा रही है। कलकत्ता हाई कोर्ट ने पश्चिम बंगाल के पूर्व मंत्री पार्थ चट्टोपाध्याय को 19 जनवरी तक जेल में रहने का आदेश दिया है। साथ ही कोर्ट ने सीबीआई से जल्द से जल्द जांच प्रक्रिया शुरू करने को कहा। जज ने टिप्पणी की कि राजधानी की तरह नहीं तो कम से कम शताब्दी एक्सप्रेस की गति से जांच प्रक्रिया पूरी की जानी चाहिए। कोर्ट ने पार्थ चटर्जी की जमानत याचिका खारिज कर दी।
सुप्रीम कोर्ट ने उत्तराखंड सरकार को अवैध अतिक्रमण हटाने के लिए बुलडोजर के इस्तेमाल पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने एक अर्जी के संदर्भ में अपना फैसला सुनाया। इल्हानी क्षेत्र में बेदखली के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाया कि पुनर्वास के निपटारे के बिना बेदखली कैसे की जा सकती है। इस संबंध में अगली सुनवाई सात फरवरी तक के लिए स्थगित कर दी गई है। कश्मीर में मासूमों की मौत से बीजेपी को फायदा, पीडीपी नेता महबूबा की विस्फोटक टिप्पणी। कश्मीर के राजौरी में आतंकी हमले में चार लोगों की मौत हो गई, छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। उस घटना के आधार पर जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी नेता महबूबा मुफ्ती ने बीजेपी पर हमला बोला और कहा कि अगर कश्मीर में बेकसूर लोग मारे जाते हैं तो गेरुआ पार्टी को फायदा होगा। राजौरी में बीते रविवार की डांगरी नाम के गांव के मंदिर परिसर में तोड़फोड़ हुई। उस घटना का जिक्र करते हुए महबूबा ने कहा, जब कश्मीर में निर्दोष लोग मारे जाते हैं तो बीजेपी को फायदा होता है, क्योंकि वे अल्पसंख्यकों के खिलाफ कहानियां गढ़ते हैं और शेष भारत में कश्मीरियों को शैतान बताते हैं। हालांकि ऐसा क्यों हो रहा है, यह सवाल नहीं उठता। पीडीपी नेता ने रविवार को हुए आतंकवादी हमले के लिए भी सेना को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि राजौरी के लोगों ने शिकायत की है कि आतंकवादी हमले के लिए सेना जिम्मेदार है। उन्होंने दावा किया कि स्थानीय लोगों ने क्षेत्र में आतंकवादी गतिविधियों के बारे में सेना को पहले ही सूचित कर दिया था, इसके बावजूद भी हमला हुआ। कश्मीर में शांति लौट आई है। गृह मंत्रालय की मांगे, पार्टी की मांगे और गृह मंत्रालय की रिपोर्ट एक ही है। मोदी के नेतृत्व में स्वर्ग में शांति लौट आई है। कश्मीर के लोग जवानों पर पत्थर नहीं फेंकते। गेरुआ शिविर के पहले, दूसरे और तीसरे रैंक के नेताओं ने बार बार यही दावा किया है। अमित शाह के गृह मंत्रालय ने पार्टी नेताओं की मांगों को सटीक बताया। जम्मू कश्मीर पर मंत्रालय की लंबी रिपोर्ट ने पार्टी की मांगों को बल दिया है। रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि जम्मू कश्मीर कभी आतंकवाद का गढ़ था। मोदी सरकार के प्रयासों से आतंक का गढ़ अब एक स्वर्ग में बदल गया है। कश्मीर एक पर्यटन केंद्र बन गया है। एपीसीसी के कार्यकारी अध्यक्ष कमलाक्ष दे पुरकायस्थ ने कहा, एआईयूडीएफ एक निजी कंपनी है, यह कोई पार्टी नहीं है और हम कभी भी उनके साथ गठबंधन नहीं करेंगे। वह कल की चर्चा में शामिल हुए।
আমিও আসলাম সেই মিটিংয়ে, আমিও আসলাম ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট হিসেবে আমি আসলাম। খেয়ে লেখছে আমি জানি না কিতা, এটা ক্লিয়ারলি মাত হয়েছে গিয়া যে আমরা নেতৃত্ব, প্রদেশ কংগ্রেসের নেতৃত্ব, আমরা একদম ক্লিয়ার কথা হইল ইউডিএফের লগে আমরা কোনোদিন অ্যালায়েন্সে যেতাম না। এটা একটা দল না, এটা একটা প্রাইভেট লিমিটেড একটা কোম্পানি একটা। এই কোম্পানির লগে আমরা কোনোদিন অ্যালায়েন্সে যেতাম না। আর সোজা কথা, আমরা প্রদেশ কংগ্রেসের নেতৃত্বে আমরা ক্লিয়ারলি হয়ে আইছি এবং আমরা আমরা হাইকমান্ডে অর্থাৎ আমরা কেন্দ্রীয় নেতৃত্বে আমরা হয়েছে যে প্রদেশ কংগ্রেসের মতামত ছাড়া আমরা কোন কোনো ধরনের অ্যালায়েন্সে বা কোনো ধরনের কিছু আমরা দিতাম না। আপনারা যেটা মতামত দিবা সেই মতামতে আমরা চলবো।
आज के प्राइम टाइम में बस इतना ही, फिर होगी मुलाकात। जुड़े रहिए KRC TIMES के साथ। नमस्कार।